काटोल के संचेती लेआउट में स्थित फर्नीचर की दुकान को लगी आग में झुलसकर वहीं पर रह रहे एक अट्ठासी वर्षीय बुजुर्ग की मौत हो गई। घटना करीब रात ढाई बजे की बताई जा रही है। मार्ग पर स्थित इस दुकान में लगी आग को बुझाने काटोल, नरखेड़, मोवाड़ से दमकल के वाहन बुलाए गए थे। प्राप्त जानकारी के अनुसार रविवार की रात करीब ढाई बजे आग लगी। आग ने कुछ ही समय में भीषण रूप धारण कर लिया। शहर के संचेती लेआउट में सलीम फर्नीचर नामक दुकान है। इस दुकान में फर्नीचर के मालिक के बुजुर्ग रिश्तेदार नूर मोहम्मद बोधर रहते थे। रात्रि में लगी आग की चपेट में आने से उनकी मौत हो गई। घटना रात की होने से तत्काल लोगों को पता नहीं चल पाया। जब आग की लपटें दिखी तो आस पड़ोस के लोगों ने आग पर काबू पाने का प्रयास किया। इस घटना की जानकारी तुरंत काटोल की दमकल विभाग को दी गई। कुछ देर बाद दमकल विभाग की गाड़ियां आग पर काबू पाने पहुंच गई। आग की भीषणता को देखते हुए नरखेड़ और मोवाड़ से भी दमकल के वाहन बुलाए गए। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.